Hello everyone, welcome to engineers point. आज हम पढ़ेंगे कैनाल का drawing एल सेक्शन, यानी कि लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन, यानी अनुदैर्ध्य अक्ष। अभी तक हम जो कैनाल के टॉपिक पढ़ रहे थे वो था आपका क्रॉस सेक्शन, है ना, यानी बगल से देख के बना रहे थे। अब हम देखेंगे कहाँ से देखेंगे, अभी बताते हैं आपको। देखिए एल सेक्शन क्या होता है, जैसे कि ये चीज़ हम पहले भी आपको बता चुके हैं। जैसे कि कोई नहर है, है ना, ये कोई क्या है, नहर है, ये क्या है आपका नहर है। तो अभी हम किधर से देख के बना रहे थे, इधर से देख कर बना रहे थे, तो उसे हम कह रहे थे क्रॉस सेक्शन, यानी अनुप्रस्थ काट। अब नहर को किधर से देख के बनाएंगे हम, इधर से। नहर को किधर से देख के बनाएंगे, इधर से देख कर बनाएंगे, है ना। और इसमें मेनली क्या देखते हैं, देखिएगा मेनली, देखिए ये तो नहर है, नहर है, लेकिन ये नहर या तो काट कर बनाए, देखिए ऐसा जो हम बनाए हैं ये नहर या तो काट कर बनाए होंगे या भर के बनाए होंगे, काटे होंगे भरे होंगे। इससे पहले यहाँ कुछ ज़मीन का तल होगा, है कि नहीं। क्या होगा आपका, एक ज़मीन का तल होगा। मान लेते हैं ज़मीन का तल यहाँ था, पहले यहाँ था, यानी कितना मिट्टी हम भरे हैं। मान लेते हैं ज़मीन का तल यहाँ था, यानी इतना मिट्टी क्या किए हम काटे हैं। तो ये एल सेक्शन से हम पता करते हैं। एल सेक्शन पूरी लंबाई में बनाया जाता है, पूरी लंबाई में बनाया जाता है। तो एल सेक्शन से हमें पता करते हैं कि नहर को, नहर कहाँ कटिंग में है, कहाँ फीलिंग में है। फिर हम निकाल पाते हैं कि फीलिंग में है तो कितना मिट्टी लगेगा उसको भरने में, कटिंग में है तो कितना मिट्टी को हम वहाँ से काट करके निकाल रहे हैं, आयतन उससे ज्ञात कर सकते हैं। ठीक है, ये सब काम कहाँ करेंगे आप, अगले सेमेस्टर में, सिक्स सेमेस्टर में जब जब आप पढ़ेंगे, रोड पढ़ेंगे, कैनाल पढ़ेंगे, उसमें आप एल सेक्शन सबसे पहले बनाएंगे। फिर आप देखेंगे, अभी हम खुद बताएंगे आपको, थोड़ा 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 बताएंगे कि फिर आप एल सेक्शन बनाने के बाद पता चलेगा यहाँ कटिंग आ रहा है, यहाँ फीलिंग आ रहा है, इतना गहरा काटना है, इतना गहरा भरना है, सारी चीज़ें पता चलती है कहाँ से, एल सेक्शन से। उसके बाद हम उसका क्वांटिटी निकाल लेते हैं, हाँ इतना मिट्टी लगेगा या इतना मिट्टी काट करके निकाला जाएगा। चीज़ें समझ आ रही है। देखिए कैसा होता है, देखिए हम आपको बता रहे हैं। सबसे पहले आपको मिलेगा मीन सी लेवल, माध्य समुद्री तल, यानी समुद्र का तल। अब समुद्र का तल क्या है, आप लोग सर्वे फर्स्ट में पढ़े होंगे, क्या चीज़ होता है कि भाई किसी भी चीज़ की ऊंचाई या गहराई हम किससे मेजर करते हैं, समुद्री तल से, है ना। कहेंगे कि ये पहाड़ इतना ऊंचा है तो किससे ऊंचा है, कोई एक स्टैंडर्ड होना चाहिए ना कि भाई इससे ऊंचा है। तो क्या स्टैंडर्ड है, समुद्र का तल माना जाता है कि हमेशा स्थिर रहता है। तो समुद्र तल से कितना ऊंचा है, इतना ऊंचा। कोई कोई चीज़ इतना गहरा है तो किससे गहरा है, उसी समुद्र तल से, है ना। तो जिस जिस तल से, मतलब समुद्र तल से ऊंचाई और गहराई को मापा जाता है, वही है माध्य समुद्री तल। तो सबसे पहले ना हम क्या होगा, कुछ कुछ दूरी पे, जैसे जीरो, सौ मीटर, दो सौ मीटर, तीन सौ मीटर, चार सौ मीटर, पाँच सौ मीटर, कुछ कुछ दूरी पर हम ले लेंगे कि गहराई कितना, ऊंचाई कितना, कहाँ का, भाई ज़मीन का है कि नहीं, ज़मीन का गहराई कितना है। मान लीजिए ऐसा मिल गया।
देखिए ये ज़मीन का क्या मिलेगा आपका गहराई, जैसे कि यहाँ कह देंगे सौ मीटर गहरा है, यहाँ निन्यानवे हो जाएगा, यहाँ एक सौ एक हो जाएगा, यहाँ अंठानवे हो जाएगा, यहाँ निन्यानवे हो जाएगा, यहाँ एक सौ दो हो जाएगा। यानी इतना मीटर। देखिए ज़मीन, ज़मीन ऊबड़ खाबड़, अब देखिए हर जगह ज़मीन ऐसा नहीं कि एक एक मीटर का अंतर होगा। <laughs> कैसे अंतर होगा, यहाँ सौ है तो यहाँ आ जाएगा सौ दशमलव जीरो दो, यहाँ क्या हो जाएगा भाई सौ, सौ दशमलव पाँच, यहाँ क्या हो जाएगा आपका निन्यानवे दशमलव आठ। यानी थोड़ा थोड़ा हर, लेकिन ज़मीन हर जगह थोड़ा थोड़ा ऐसे ही जगह ऊबड़ खाबड़ है। अब ज़मीन देख लीजिए कोई भी, वो क्या मिलेगा थोड़ा सा, थोड़ा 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 क्या मिलेगा आपका ऊबड़ खाबड़ ही मिलेगा, है ना, नेचुरल सरफेस लेवल। इसे हम लोग क्या कहते हैं, N S L, natural surface level कहते हैं। चीज़ें समझ आ रही हैं। तो सबसे पहले आपको नेचुरल सरफेस लेवल मिलेगा। जैसे कि हम आपको इस दे रहे हैं, क्या दे रहे हैं हम आपको दे रहे हैं क्वेश्चन, ठीक है, क्वेश्चन दे रहे हैं, है ना, एल सेक्शन मापना है, हम दे रहे हैं आपको क्वेश्चन, देखिएगा, है ना। जैसे कि आर डी, जैसे कि आपका आर डी मतलब रेडियस डिस्टेंस, किसमें, मीटर में। फिर होगा आपका N S L natural surface level metre में। फिर होगा फॉर्मेशन लेवल, ये भी किसमें है, मीटर में। अब फॉर्मेशन लेवल क्या है देखिएगा भाई, अब ये तो ज़मीन है ऊबड़ खाबड़ ना, लेकिन हम इस पर नहर, नहर बनाएंगे तो क्या बनाएंगे, नहर एक स्लोप में बनाया जाता है, क्योंकि नहर जो होता है वो गुरुत्व के प्रभाव से बहता है, है ना। नहर हो गई, नदियाँ हो गई, लेकिन नदियाँ तो नेचुरल होता है, नहर तो हम खुद बनाते हैं। तो जो नहर होता है वो किसके प्रभाव में बहता है, गुरुत्व के प्रभाव में। यानी नहरें जो होती है ना वो जाते जितने आगे जाएंगे वो स्लोप में जाएंगे, थोड़ा थोड़ा कैसे जाएंगे, स्लोप में जाएंगे, तभी वो बह पाएंगे। तो मान लेते हैं हमको कहाँ यहीं से बनाना है क्या, नहर। देखिएगा तो कैसे बनाएंगे, देखिए थोड़ा सा स्लोप, थोड़ा सा स्लोप, थोड़ा सा स्लोप लेते हुए हम चले जाएंगे, हाँ, थोड़ा सा स्लोप लेते हुए, थोड़ा ज़्यादा नहीं, थोड़ा स्लोप लेते हुए चले गए। अब देखिए, अब आपको यहाँ पता चल गया, यहाँ क्या करना है, हमको काटना है, सॉरी भरना है, यहाँ क्या करना है, काटना है, यहाँ भरना है, यहाँ क्या करना है, काटना है। अब फार्म, इसे कहते हैं हम लोग फॉर्मेशन लेवल, यानी निर्माण तल। क्या है निर्माण, वही तो कंस्ट्रक्शन किया गया है, तो फॉर्मेशन लेवल भी देगा। इतना चीज़ें समझ आ गए। तो चलिए हम बनाते हैं। आर डी मतलब क्या होता है, वही रिड्यूस डिस्टेंस, यानी कितने कितने दूरी पर हम लोग, हाँ, कितने कितने दूरी पर हम लोग डाटा को लिए हैं। आर डी मतलब कितने कितने दूरी पर लिए हैं, यहाँ कितने कितने दूरी पर लिए हैं, सौ सौ मीटर। तो यहाँ ले ले रहे हैं हम कितना, जीरो, सौ, दो सौ, चार सौ, गलत बात है भाई ये तो दो दो सौ पे लेना है ना, ये कितना जगह आपका दो सौ, चार सौ, छः सौ, आठ सौ, एक हज़ार, बारह सौ, चौदह सौ, सोलह सौ, दो दो सौ मीटर पे हम क्या लिए हैं, डाटा लिए हैं। तो पहले का डाटा कितना मिल गया है, एक सौ पचास, फिर मिल जाएगा आपका एक सौ पचास दशमलव नौ, फिर एक सौ अड़तालीस, ठीक है। फिर क्या मिल जाएगा आपका एक सौ इक्यावन, एक सौ अड़तालीस दशमलव पाँच, फिर मिल जाएगा आपका एक सौ, एक सौ पचास दशमलव पाँच, ठीक है। फिर एक सौ, एक सौ पचास दशमलव पाँच, फिर मिल जाएगा एक सौ बावन, है कि नहीं, एक सौ अड़तालीस दशमलव पाँच, फिर एक सौ उनचास। ये देखिए नेचुरल सरफेस लेवल है ना, ये आपको डेटा देगा, ठीक है, बिना इसके तो बना नहीं पाएंगे, नहीं देगा तो आप याद रख लीजिएगा। अब क्या मिलेगा आपको, फॉर्मेशन लेवल, ठीक है। अब क्या मिलेगा मेरे लाल, फॉर्मेशन लेवल मिलेगा, ठीक है। चलिए फॉर्मेशन लेवल देखते हैं, है ना। क्या मिलेगा आपको, एक फॉर्मेशन लेवल मिलेगा। तो फॉर्मेशन लेवल हम ले रहे हैं आपका कितना, एक सौ, एक सौ उनचास दशमलव आठ, कितना हो जाएगा आपका, एक सौ उनचास दशमलव आठ, ठीक है। क्या मिल जाएगा आपको, एक फॉर्मेशन लेवल, ठीक है, एक सौ उनचास दशमलव आठ मिल जाएगा। अब क्या करेंगे, थोड़ा डेटा हम क्या करते हैं, कैलकुलेट करते हैं, ठीक है। क्या करेंगे मेरा लाल, डेटा हम कैलकुलेट करके लिखते हैं इसको। एक सौ उनचास दशमलव आठ में से एक सौ उनचास दशमलव तीन, एक सौ उनचास दशमलव तीन है ना, फिर एक सौ अड़तालीस दशमलव आठ, एक सौ अड़तालीस दशमलव आठ, एक सौ अड़तालीस दशमलव तीन, ठीक है, एक सौ सैंतालीस दशमलव, एक सौ सैंतालीस दशमलव आठ, एक सौ सैंतालीस दशमलव तीन, एक सौ छियालीस दशमलव आठ, एक सौ छियालीस दशमलव तीन और एक सौ छियालीस दशमलव एक, नहीं का कोई गड़बड़ लग रहा है, एक सौ पैंतालीस दशमलव आठ, अब देखिए क्या किए हैं ना, देखिए क्या किए हैं, हमें डाटा क्या अभी काउंट कर रहे थे। देखिए ये जो फॉर्मेशन लेवल है, निर्माण का तल है, इसका जो स्लोप होना चाहिए दिखाई तो दे रहा है ना, हाँ ठीक है। इसका जो स्लोप होना चाहिए वो क्या होना चाहिए, एक समान होना चाहिए। जो स्लोप होना चाहिए कितना होना चाहिए, एक समान होना चाहिए। तो इसमें से ना point five, point five, point five, point five, सब में से पॉइंट फाइव, पॉइंट फाइव घटाते हुए क्या हो गया, हम चले गए हैं, है ना। तभी तो क्या मिलेगा आपका स्लोप समान मिलेगा, एक समान घटाते हुए हम चले गए, वही हम घटा रहे थे। घटा के देखिएगा, इसमें से पॉइंट फाइव घटाएगा, फिर point five, point five, point five, point five घटाएंगे तो मिलता हुआ चला जाएगा, ठीक है। तो डाटा ऐसा ही देगा, नहीं देगा तो आप पॉइंट फाइव की जगह पॉइंट फोर घटा सकते हैं, पॉइंट थ्री घटा, कुछ भी घटा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब क्या करेंगे हम स्केल बन, मतलब क्या बनाएंगे, सबसे पहले स्केल लिखेंगे। इसमें स्केल ना दो तरह से होता है, एक होता है आपका हॉरिजेंटल स्केल, क्या मिलेगा आपका हॉरिजेंटल स्केल मिलेगा, जो हम 100 मीटर को मानेंगे एक सेंटीमीटर, क्या मानेंगे 100 मीटर को एक सेंटीमीटर। दूसरा मिलता है आपका वर्टिकल स्केल, क्या मिलता है आपका वर्टिकल स्केल, क्या मिलेगा एक मीटर को खींचेंगे हम एक सेंटीमीटर, ठीक है। यानी हॉरिजेंटल में 100 मीटर को एक सेंटीमीटर खींचेंगे और वर्टिकल में एक मीटर को एक सेंटीमीटर खींचेंगे, ठीक है, है ना। चलिए खींचते हैं, ध्यान दीजिएगा क्या करते हैं, खींचते हैं। अब देखिए सबसे पहले खींचेंगे हम क्या, हॉरिजेंटल लाइन, ऐसा खींच दीजिए हॉरिजेंटल लाइन, ठीक है। क्या खींच देना आपको हॉरिजेंटल, आपका सीधा जाएगा एकदम, आपका कैसा जाएगा मेरे लाल, एकदम सीधा जाएगा। मेरा थोड़ा सा इधर उधर जा सकता है क्योंकि हम टीचर हैं, मेरा माफ है, वाह एकदम सीधा हो गया, ठीक है, है ना, कोई बात नहीं, ठीक है। देखिए यहाँ क्या लिखेंगे, जीरो, फिर क्या हो जाएगा ये, एक कितना हो जाएगा दो सौ, चार सौ, छः सौ, आठ सौ, एक हज़ार, बारह सौ, चौदह सौ, क्या हो जाएगा आपका सोलह सौ, है कि नहीं, ठीक है। ये क्या है, ये दो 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 सौ मीटर है। आई हॉरिजेंटल में स्केल क्या माना है, सौ मीटर को एक सेंटीमीटर, यानी ये दो दो सेंटीमीटर पर रहेगा। कितने पर रहेगा भाई, दो दो सेंटीमीटर पर। उसके बाद देखिए ये क्या हो जाएगा आपका, ऊपर चले जाएंगे हम, है ना। अब वर्टिकल डिस्टेंस देखिएगा, अब देखेंगे ना हम लोग, हम क्या देखेंगे, हम क्या देखेंगे, ध्यान दीजिएगा, हम ये देखेंगे कि कहाँ से शुरू हो रहा है। सबसे लो, लो हम सबसे लो डाटा इसमें देखेंगे, एक सौ पचास, एक सौ अड़तालीस, एक सौ अड़तालीस, एक सौ छियालीस, इन दोनों में सबसे लो डाटा क्या है, एक सौ छियालीस है, एक सौ छियालीस है, हाँ एक सौ छियालीस है, एक सौ छियालीस तो कम दिख नहीं रहा है। हम शुरू करेंगे एक सौ पचास, सॉरी एक सौ पैंतालीस से। कहाँ शुरू करेंगे, एक सौ हम लोग पैंतालीस से शुरू करेंगे, ठीक है। एक सौ पैंतालीस मीटर हो गया, है ना, एक सौ पैंतालीस हो गया।
एक सौ पैंतालीस, ठीक है। फिर कितना हो जाएगा एक एक सेंटीमीटर पे, एक सौ छियालीस, है ना। ये तो एक सेंटीमीटर हो रहा है, लेकिन आपका एक एक मतलब ए, एक एक मीटर हो रहा है, लेकिन आप एक एक सेंटीमीटर होगा। फिर क्या हो जाएगा एक सौ सैंतालीस, एक सौ सैंतालीस मीटर, एक क्या हो जाएगा आपका एक सौ अड़तालीस मीटर, फिर ए एक सौ उनचास मीटर, एक सौ उनचास मीटर, ये हो जाएगा आपका एक सौ पचास मीटर, एक सौ पचास मीटर, फिर एक सौ इक्यावन मीटर, एक सौ इक्यावन मीटर, है ना। देखते हैं कहाँ तक है, एक सौ इक्यावन के लिए एक सौ बावन भी लिख देते हैं, ठीक है, एक सौ बावन मीटर, यानी मिनिमम मैक्सिमम के बीच हम क्या करेंगे, बना लेंगे, ठीक है। फिर ए, ए वाला भी एक सौ बावन के तो ऊपर है नहीं, क्या करते हैं मिटा देते हैं, ठीक है। एक सौ तिरपन भी बना सकते हैं, कोई वो नहीं है, बना नहीं, बना देंगे तो आपको नुकसान नहीं है, लेकिन फालतू में आप क्यों बनाएंगे जब आप एक सौ बावन तक दिया है तो एक सौ तिरपन मीटर, ठीक है, है ना। उसके बाद ये मिला देंगे हम, ठीक है, हो जाएगा ना, ठीक है ना, ठीक है जी। अब क्या करते हैं, मिलाते हैं। देखिए सबसे पहले एन एस एल मिलाइए, पहला एक सौ पचास, ये हो जाएगा जीरो पे एक सौ पचास मीटर, जीरो पे एक सौ पचास, उसके बाद दो सौ पे एक सौ पचास दशमलव नौ, यानी लगभग एक सौ इक्यावन के पास है, सॉरी यहाँ आ जाएगा, ये लगभग एक सौ इक्यावन के पास है, ठीक है, है ना। तीसरा चार सौ पे कितना, एक सौ अड़तालीस, चार सौ पे एक सौ क्या है आपका अड़तालीस, पाँच, और उसके बाद छः सौ पे एक सौ इक्यावन, एक सौ इक्यावन चला गया, यहाँ चला गया। फिर, फिर आठ सौ पे एक सौ अड़तालीस दशमलव पाँच, तो एक सौ अड़तालीस दशमलव पाँच यहाँ आ जाएगा आठ सौ पे एकदम बीच में। फिर एक सौ पचास दशमलव पाँच, एक सौ पचास दशमलव पाँच, एक हज़ार पे यहाँ आ जाएगा, है ना। एक सौ पचास है, बीच में लगा देंगे, है ना, लगभग में बीच में लगा दीजिएगा। फिर बारह सौ पे कितना, एक सौ बावन, तो एक सौ बावन बारह सौ पे आ जाएगा, ठीक है। फिर चौदह सौ पे कितना है, एक सौ अड़तालीस दशमलव पाँच, देखिएगा एक सौ अड़तालीस वाला ये जा रहा है, चौदह सौ पे एक सौ अड़तालीस दशमलव पाँच, सोलह सौ पे कितना है, एक सौ उनचास, ए वाला हो जाएगा सोलह सौ पे एक सौ उनचास, ठीक है। अब क्या करना है, इन लोगों को इन लोगों इनको फ्री हैंड मिला देना है। देखिए फ्री हैंड कैसे मिलाएंगे आप, इसको फ्री हैंड मिलाएंगे, देखिए है ना। ये देखिए ये क्या है, नेचुरल सरफेस लेवल, यानी ज़मीन का तल है। ये क्या है मेरे लाल, ये है आपका ज़मीन का तल, ठीक है। अब इसी ज़मीन के तल पर हमको क्या बनाना है, नहर बनाना है।
आवाज़ कर रहा है कुछ, हाँ? इंक द एंड हो गया है, खर्चा बढ़ गया अब। चलिए ठीक है, अब देखिए अब हम फॉर्मेशन लेवल बनाएंगे। तो फॉर्मेशन लेवल पहले पर कितना है, एक सौ उनचास दशमलव पाँच, यानी एक सौ उनचास दशमलव पाँच यहाँ है बीच में, ठीक है। उसके बाद कितना है, एक सौ उनचास दशमलव तीन, यानी यहाँ आ जाएगा, थोड़ा सा नीचे आ जाएगा एक सौ उनचास दशमलव तीन, फिर एक सौ अड़तालीस दशमलव पाँच, सॉरी एक सौ अड़तालीस दशमलव आठ यहाँ है, है कि नहीं। फिर एक सौ अड़तालीस दशमलव तीन यहाँ है, फिर, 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 फिर एक सौ सैंतालीस दशमलव, फिर एक सौ सैंतालीस दशमलव, यही है ना, एक सौ सैंतालीस दशमलव तीन यहाँ आ रहा है, एक सौ सैंतालीस, सॉरी आठ सौ पे कितना भाई, एक सौ सैंतालीस दशमलव आठ यहाँ आ जाएगा, एक सौ सैंतालीस दशमलव आठ। फिर एक हज़ार पे एक सौ सैंतालीस दशमलव तीन, बारह सौ पे एक सौ छियालीस दशमलव आठ, एक सौ छियालीस दशमलव आठ है ना, चौदह सौ पे एक सौ छियालीस दशमलव तीन और, और, और सोलह सौ पे एक सौ पैंतालीस दशमलव आठ, एक सौ पैंतालीस दशमलव आठ यहाँ आ जाएगा, ठीक है। तो देखिए क्या करेंगे, यहाँ से हम एक लाइन क्या करें, एकदम सीधा लाइन मिलेगा, ठीक है, एकदम कैसे मिलेगा ये लाइन, ये लाइन एकदम कैसे मिलेगा, सीधा लाइन मिलेगा, ठीक है ना। देखिएगा ये लाइन कैसा मिलेगा आपको, एकदम सीधा लाइन मिलेगा, है ना। अब बताइए नहर बहते हुए चला जाएगा कि नहीं, नहर क्या होगा, बहते हुए चला जाएगा, ठीक है, और डेटा देगा। अब आपको पता चल रहा है यहाँ नहर कहाँ है, यहाँ नहर क्या है, काटेंगे। देखिए ज़मीन के ऊपर है ना, तो यहाँ से क्या करेंगे, कट काटेंगे, सॉरी यहाँ क्या करेंगे हम लोग, भरेंगे, यहाँ क्या करेंगे, भरेंगे, और ये सब क्या होगा, हमको काटना पड़ेगा, क्या होगा, ये काटना पड़ेगा, ठीक है, है ना। तो इसको लिखेंगे हम एक जगह कहीं लिख देंगे N S L natural surface level, और इसे क्या लिख देंगे हम लोग, एफ एल, ये क्या हो जाएगा आपका फॉर्मेशन लेवल। तो देखिए है ना, इसको थोड़ा डार्क रखना है, इसको क्या रख, एकदम सीधा लाइन मिलेगा, ठीक है, इसको क्या रखना है, थोड़ा सा डार्क रखना है, ठीक है। तो, तो फिर आज के लिए रहने देते, ये हो गया, ठीक है ना। ये क्या हो गया आपका, हो गया कैनाल। यदि हम कह दें कि कैनाल ड्राइंग आपका ख़त्म हो गया तो गलत नहीं होगा, क्योंकि कैनाल ड्राइंग में यही है क्रॉस सेक्शन और एल सेक्शन। अब क्रॉस सेक्शन में हम लोग partially filling, fully filling, fully cutting और लाइंड कैनाल पढ़े हैं। लाइंड कैनाल में हम एक प-, बताए हैं और अपने मन से बना लेना है, ठीक है, एक की तरह सारा हो जाएगा। लेकिन एक कैनाल में क्वेश्चन आता है एन एस एल के टर्म में, नेचुरल, जैसे कि अभी कैनाल का हम जो क्वेश्चन देते थे वो सीधे देते थे, सीधा मतलब कहते थे कि बर्म इतना लंबा है, वो कहते थे कि एम्बैंकमेंट इतना ऊंचा है, एन एस एल इतना ऊंचा है, है ना। एफ एस एल इतना डायरेक्ट दो मीटर पचास सेंटीमीटर, सत्तर अस्सी नब्बे सौ सेंटीमीटर, एक दशमलव दो मीटर ऐसा ही ऊंचा कहते थे, लेकिन ऐसा नहीं दे देगा। कभी कभी क्वेश्चन वो एन एस एल के टर्म में देता है। क्या कहता है कि कैनाल का एफ एस एल का एन, हाँ, जो कैनाल का एफ एस एल का आर एल दो सौ दो मीटर है, एम्बैंकमेंट का आर एल दो सौ दस मीटर है, ऐसा देता है, आर एल के टर्म में देता है, ठीक है। तो अगले क्वेश्चन में हम उसी को करेंगे जो कैनाल का क्वेश्चन आर एल के टर्म में देता है, ठीक है। हम सारे टॉपिक को डिटेल में पढ़ेंगे, घबराना बिल्कुल नहीं है, ठीक है। तो आज के लिए बस रहने देते हैं, मिलते हैं अगले लेक्चर में एक अलग क्वेश्चन के साथ।